ओम नम शिवाय अवदूत गीता पंच्मो अध्यायः ओम इती गदितम गगन समम ततना परापर सार विजार इती अविलास विलास निराकरणम कथम शर्प बुध्धी समुचरणम ओम इस प्रकार जो उचारण किया जाता है वह अकाश तुल्ले व्यापक है वह पर और अपर प्रह्म के सार का विचार नहीं है उसमें जगत के विलास एवं आविलास का अभाव है फिर अक्षर एवं बिंदू रूप ओम शब्द का उचारण किस प्रकार हो सकता है इती तत्व मसी प्रभर्ती शृति भी प्रति पादित मात्मनी तत्व मसी त्वम उपाधी विवर्जित सर्व समम किमू रोधिशी मानसी सर्व समम इस प्रकार शृतियों ने जिस आत्मा को तत्व मसी यह तू ही है कहकर प्रति पादित किया है वह आत्मा तू ही है इसलिए तू उपाधी से रहित सर्वत्र सम रूप है हे मन तू सर्व में समान रूप है फिर किस पास्ते रुदन करता है अध उर्द्व विवर्जित सर्व समम बही रंतर परजित सर्व समम यदी चैक विवर्जित सर्व समम किम रोधिशी मानसी सर्व समम हे मन तू उपर और नीचे से रहित सब में समभाव है बाहर और बीतर से रहित सब में सम है और यदी एक से रहित सब में सम है तो फिर तू किस पास्ते रुदन करता है ना ही कल्पित कल्प विचार इती ना ही कारण कारे विचार इती पत संधी विवर्जित सर्व समम किम रोधिशी मानसी सर्व समम हे मन तू ना तो कल्पित है ना कल्प आदि विचार ही है ना तू कारण एवं कारे रूपी विचार ही है तेरे में पत एवं संधी भी नहीं है बलकि सब में सम ही है फिर किस पास्ते तू रुदन करता है ना ही बोध विबोध समाधी रिती ना ही देश विदेश समाधी रिती ना ही काल विकाल समाधी रिती किम रोधिशी मानसी सर्व समम हे मन तु ज्ञान एवं मज्ञान रूपी समादी नहीं है ना देश विदेश एवं काल विकाल रूपी समादी ही है तु सरवत्र सम रूप है फिर किस वास्ते रुदन करता है ना ही कुम्भ नबो ही ना ही कुम्भ इती ना ही जीवन पुर्ण ही जीव इती ना ही कारण कारे विभाग इती किमु रोदिशी मानसी सर्व समम रे मन ना तु गटा काश है ना गठी है ना तु जीव का शरीर है ना जीव ही है तेरे में कारण एवं कारे का विभाग भी नही फिर तू किस वास्ते रुधन करता है तू सर्वत्र समरूप है इह सर्व निरंतर मोक्ष पदम लगू देर्ग विचार विहीन इती नाही वर्तुल कोण विभाग इती क्यमू रोदिशी मानसी सर्व समम यह आत्मा सर्व एकरस एवं मोक्ष पदवाला है यह लगू देर्ग अधि विचार से रहित है इसमें गोल एवं कोण का विभाग भी नहीं है फिर यह मन तू किस कारण से रुधन करता है तू सर्वत्र समरूप है इह शुन्य विशुन्य विहीन इती इही शुद्ध विशुद्ध विहीन इती इही सर्व विहीन इती क्यमू रोदिशी मानसी इस आत्मा में शुन्य एवं विशुन्य विहीन, शुद्ध एवं विशुद्ध विहीन, सर्व एवं विसर्व विहीन, आदी का वेवार नहीं होता, हे मन तु सर्व में सम है, फिर किस वास्ते रुधन करता है? नाही भिन्न विभिन्न विचारिती, बही रंतर संधी विचारिती, अरी मित्र विवर्जित सर्व समम, किमुरोधिशी मानसी सर्व समम, इस आत्मा में भिन्न एवं विभिन्न का विचार भी नहीं हो सकता, पाहर भीतर और संधी का विचार भी इसमें नहीं हो सकता, शुद् पिर हे मन तुकिस पास्ते रुदन करता है तु सर्व में सम है ना ही शिश्य विशिश्य स्वरूप इती ना चराचर भेद विचार इती इही सर्व निरंतर मौक्ष पदम किमुरोधशी मानसी सर्व समम यह आत्मा शिश्य एवं अशिश्य स्वरूप भी नहीं है ना इसमें चर एवं अचर जगत के भेद का विचार ही है यह सर्व रूप निरंतर एवं मौक्ष पदवाला है इसलिए है मन तुकिस पास्ते रुदन करता है तु सर्व में सम आत्मा है ननु रूप विरूप विहीन इती ननु भिन विहीन इती ननु सर्ग विसर्ग विहीन इती किम रोधशी मानसी सर्व समम निश्चे ही यह आत्मा रूप एवं विरूप से विहीन है निश्चे ही यह विन एवं विभिन रूपों से विहीन है निश्चे ही यह उत्पत्ती एवं प्रले से भी रहित है फिर हे मन तु किस पास्ते रुदन करता है तु आत्मा रूप होने से सर्व में सम है ना गुणा गुणा पाश निबंध इती मृत जीवन कर्म करोमी कथम इती शुद्ध निरंजन सर्व समम किम रोधिशी मानसी सर्व समम गुण एवं निर्गुण के पाश का बंधन उसमें नहीं है इसलिए वह मृत एवं जीवन के कर्म किस प्रकार करता है वह शुद्ध निर्दोश सर्व रूप एवं सम है फिरहे मन तुकिस कारण से रुधन करता है तु वही आत्पा है जो सर्व में सम है इही भाव विभाव विहीन इती इही काम विकाम विहीन इती इही बोधतमम खलू मोक्ष समम किमू रोदशी बानसी सर्व समम यह आत्मा भाव एवं विभाव से रहित है यह काम एवं विकाम से रहित है यह ग्यान सरूप एवं निश्चे ही पोक्ष रूप है इसलिए है म तू किस कारण से रुदन करता है तू सर्व में सम है इही तत्व निरंतर तत्व मेटी नाही संदी विसंदी विहीन इती यदी सर्व विवर्जित सर्व समम किमू रोधिशी मानसी सर्व समम इसमें आत्मा में तत्व में अथार्त नित्य तत्व का वेवार नहीं है ना ही इसमें संधी और विसंधी विचार का विचार है यदि यह सर्व से रहित सर्व में सम है तो फिर ही मन किस कारण से तू रुदन करता है तू आत्मा होने से सर्व में सम है अनिकेत कुटी परिवार समम इह संग विसंग विहीन परम इही बोद विबोद विहीन परम किम रोदशी मानसी सर्व समम एकांत कुटी में रहे अत्वा परिवार में रहे सब समान है क्योंकि वे आत्म संग एवं विसंग से रहित है वे ज्यान एवं अज्यान से भी रहित है तथा वही श्रेष्ट है फिर हे मन तू किस कारण रुदन करता है तू वही आत्मा है जो सर्व में सम है अविकार विकारम सत्यमिती अविलक्षित वीलक्षम सत्यमिती यदि केवल आत्मनी सत्यमिती कीमुरोदशी मानसी सर्व समम अविकार आत्मा का यह विकार योक्त जीवन है जगत है यह असत्य है जो अद्रिश्य है उसका यह द्रिश्य जगत असत्य है जबकि केवल आत्मा ही सत्य रूप है इसलिए है मन तु किस कारण से रुदन करता है तु आत्मा होने से सर्व में सम है इही सर्व समम खलू जीव इती इही सर्व निरंतर जीव इती इही केवल निश्चल जीव इती किमु रोधिशी मानसी सर्व समम इस संसार में निश्चय करके जीव ही सर्व एवं सम है इस संसार में निश्चय केवल जीव ही है हे मन तो किस कारण से रुदन करता है तू सर्व में सम है अविवेक विवेकम बोध इदी अविकल्प विकल्प बोध इदी यदी चैक निरंतर बोध इदी किम रोधिशी मानसी सर्व समम अविवेक और विवेक दोनों अज्यान है अविकल्प और विकल्प भी अज्यान है यदि वही एक नित्य बोध है फिर हे मन तू किस कारण से रुदन करता है तू सर्व में सम है ना ही मोक्ष पदम ना ही बंद पदम ना ही पुन्य पदम ना ही पाप पदम ना ही पुन्य पदम ना ही रिक्त पदम किमुरोधिशी मानसी सर्व समम ना मोक्ष पद ना बंद पद है ना पुन्य पद है ना पाप पद है ना पून पद है ना रिक्त पद है हे मन तु सर्व में सम है फिर किस कारण से रुधन करता है यदि वर्ण विवर्ण विहीन समम यदि कारण कारे विहीन समम यदि भेद विवेद विहीन समम की मुरोद शीमान से सर्व समम यदि है आत्मा वर्ण एवं विवर्ण से रहित और सम है यदि है कारण एवं कारे से रहित और सम है यदि है बेद और विभेद से रहित सम है तो हे मन तु किस कारण से रुदन करता है तु आत्मा होने से सर्व में सम है इही सर्व निरंतर सर्व चिते इही केवल निश्चल सर्व चिते द्वीपद आदी विवर्जित सर्व चिते की मुरोद शिमान सी सर्व समम यह आत्मा सर्व रूप नित्य एवं सबके चित्तों में रहता है इस अंसार में यही केवल निश्चल बाव से सब चितों में रहता है यह दो बाव से रहिद सब के चितों में रहता है हे मन तु वही आत्मा होने से सर्व में सम है फिर किस कारण से रुदन करता है अति सर्व निरंतर सर्व गतम अतिनिर्मल निश्चल सर्व गतम दिन रात्री विवर्जित सर्व गतम की मुरोध शिमान से सर्व समम यह आत्मा श्रेष्ट सर्व रूप नित्य एवं सभी में व्याप्त है यह अतिनिर्मल निश्चल एवं सभ में व्याप्त है फिर हे मन तू किस कारण से रुदन करता है तू सर्व में सम वही आत्मा है ना ही बंद विबंद समागम नम ना ही योग वियोग समागम नम ना ही तर्क विदर्ग समागम नम की मुरोद शिमान सी सर्व समम आत्मा में बंद और विबंद का समागम नहीं है ना योग और वियोग का समागम है ना तर्क और वितर्क का समागम है हे मन फिर तू किस कारण से रुदन करता है तू सर्व में सम है इही काल विकाल निरा करणम अरुड मात्र क्रिशान निरा करणम ना ही केवल सत्य निराकरणं की मुरोद शिमान से सर्व समम आत्मा में काल एवं विकाल का निराकरण है इसमें अनु मात्र भी अगनी का निराकरण है केवल सत्य का निराकरण इसमें नहीं है क्योंकि यह स्व्यम सत्य है फिर हे मन तु किस कारण से रुदन करता है तु सर्व में सम है इही देह विदेह विहीन इती ननु स्वप्न प्रसुप्ति विहीन परम अविधान विधान विहीन परम की मुरोद शिमान से सर्व समम यह आत्मा देह और विदेह से रहित है स्वप्न और सुशुप्ति से भी रहित है विधी एवं निशेत से भी रहित है फिर हे मन तु किस कारण से रुदन करता है तु वही आत्मा है जो सर्व में सम है गगनो पमम शुद विशाल समम अतिसर्व विवर्जित सर्व समम गतसार विसार विकार समम की मुरोद शिमान से सर्व समम यह आत्मा अकाश के समान व्यापक शुद्ध विशाल एवं सम है यह सर्व से रहित नहीं है किन्तु सर्व में सम है यह सार विशार एवं विकार से रहित है तथा सम है फिर हे मन तु किस कारण रुदन करता है तु सर्व में सम है इही धर्म विधर्म विराग गतमी ही वस्तू विवस्तू विराग तरम इही काम विकाम विराग तरम की मुरोद शीमान से सर्व समम इस संसार में धर्म और विधर्म से विरागी ही श्रेष्ट है काम और विकाम से विरागी ही श्रेष्ट है फिर हे मन तो किस कारण से रुदन करता है तो सर्व में सम है सुक दुख विवर्जित सर्व सम मही शोक विशोक विहीन परम गुरु शिश्य विवर्जित तत्व परम की मुरोद शीमान सी सर्व समम यह आत्मा सुक और दुख से रहीत सर्व एवं सम है यह शोक और विशोक से रहित परम है यह गुरू एवं शिश्य से रहित परम सत्व है फिर हे बन तु किस कारण से रुदन करता है तु सर्व में सम है ना किलांग कुर सार विसार इती ना चला चल साम में विसाम में मिती अविचार विचार विही निमिती की मुरोदी शिमान सी सर्व समम आत्वा में निश्चे ही सार एवं विचार का अंकुर भी नहीं है चल अचल सामे एवं वेशामे भी नहीं है यह विचार एवं अविचार से रहित है फिर हे मन तो किस कारण से रुधन करता है तु सर्व में सम है इही सार समुच्य सार मिती कथितम निज भाव विभेद इती विश्य करणत्व सत्य मिती की मुरोद शिमान सिसर्व समम यह आत्मा सार समुच्य सभी प्रकार के सारो का भी सार है ऐसा कहा गया है अपने भाव से भी इसका विभेद है यह भाव रूप नहीं है विश्यो का करणत्व कारे यही है ऐसा असत्य कहा गया है फिर हे मन तु किस कारण रुदन करता है तु सर्व में सम है अनेक शुतियां कथन करती है कि जितना भी ये अकाश आदे प्रपंच है पहमरिक तृष्णा के जल की समान है और ये एक चेतन ही नित्य एवं सर्व में सम है फिर हे मन तु किस कारण से रुदन करता है तु वही आत्म है जो सभी में समान रूप से है विंदन्ति विंदन्ति नाही नाही यत्र शंदो लक्षणम नाही नाही तत्र समर समगरो भावीत पूतः प्रलपती तत्वं परम अबधूतः परम अबधूर्श श्रेष्ट ग्यानी जिसका अंत्य करण पवित्र है उस एक रस आत्मा में ही मंगन रहता है तथा उस आत्म तद्वक का ही कथन करता है जिसमें चंद और लक्षण नहीं है उसी आत्मा को प्राप्थ होता है इती पंचमो अध्यायाहा पाचमा अध्याय समाब्त हरी ओम नमा शिवाय हरी ओम तत्सत